Welcome back friends. मित्रों, ग्रुप डी के परीक्षा में प्रकाश से हर शिफ्ट में प्रश्न पूछा जा रहा है। इस वीडियो में हम लोग Darpan Sutra की चर्चा करेंगे और दर्पण के numerical बनाना सीखेंगे। तो जिन विद्यार्थियों को आने वाले शिफ्ट में परीक्षा देना होगा उनके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। आइए Darpan Sutra की चर्चा करते हैं और दर्पण का numerical बनाना सीखते हैं। देखिए मित्रों, एक बटा भी जोड़ एक बटा यू बराबर एक बटा एफ, इसी सूत्र को Darpan Sutra कहा जाता है, Mirror Formula कहा जाता है। इस फार्मूला में यू मित्रों वस्तु दूरी है, वस्तु दूरी है। गोलीय दर्पण के ध्रुव से वस्तु की दूरी को वस्तु दूरी कहा जाता है और इस फार्मूला में यू जो है वह वस्तु दूरी है। एफ फोकस दूरी है, एफ फोकस दूरी है। फोकस दूरी क्या है? गोलीय दर्पण के ध्रुव से फोकस की दूरी को फोकस दूरी कहा जाता है। तो एफ जो है इस फार्मूला में फोकस दूरी है और भी प्रतिबिंब दूरी है, प्रतिबिंब दूरी है। प्रतिबिंब दूरी क्या है मित्रों? गोलीय दर्पण के ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी को प्रतिबिंब दूरी कहा जाता है। तो इस फार्मूला में यू वस्तु दूरी है, एफ फोकस दूरी है और भी प्रतिबिंब दूरी है। इस फार्मूला का उपयोग दोनों गोलीय दर्पण में किया जाता है मित्रों। किस किस में? इस दर्पण में। ये कौन सा दर्पण है? ये अवतल दर्पण है। अवतल, अवतल दर्पण में किया जाता है और ये वाला दर्पण में किया जाता है। यह दर्पण कौन सा दर्पण है? यह उत्तल दर्पण है।
उत्तल दर्पण। इस फार्मूला का उपयोग दोनों दर्पण में किया जाता है, अवतल दर्पण में और उत्तल दर्पण में, दोनों दर्पण में किया जाता है। आइए थोड़ा सा अवतल दर्पण के बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिए, अवतल दर्पण जो होता है उसका जो बाहरी सतह है, जो ये उभरा हुआ भाग है, ये जो उभरा हुआ भाग है, इसको आप समझिए कि तोन है, बाहर की ओर जो निकला हुआ भाग है, ये ये जो उभरा हुआ भाग है, इस भाग पर पेंटिंग किया हुआ रहता है और इस भाग से प्रकाश का परावर्तन होता है, यानी कि भीतरी भाग से प्रकाश का परावर्तन होता है। और उत्तल में भीतरी भाग पर पेंटिंग किया होता गया रहता है, इस दर्पण में भीतरी भाग पर पेंटिंग होता है और ये जो उभरा हुआ भाग है, बाहरी भाग, इस भाग से प्रकाश का परावर्तन होता है, उभरे हुए भाग से। तो इस फार्मूला का जब अवतल दर्पण में हम लोग उपयोग करते हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, वो क्या क्या, उसको आप देख लीजिए। अवतल दर्पण में यू जो होता है वह नेगेटिव होता है, ऋणात्मक होता है, एफ ऋणात्मक होता है और भी यह जो है ऋणात्मक भी हो सकता है और धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और धनात्मक भी हो सकता है। देखिए, जब भी ऋणात्मक हो, किसमें, अवतल में, अवतल अवतल दर्पण, अवतल दर्पण में हम लोग बात कर रहे हैं, जब भी क्या हो, ऋणात्मक हो, निगेटिव आ जाए, तो प्रतिबिंब की जो प्रकृति होती है उसको आप याद रखेंगे। प्रतिबिंब की प्रकृति, जब भी ऋणात्मक हो तब प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगा, प्रतिबिंब जो होगा वह वास्तविक होगा, वास्तविक होगा। और याद रखिएगा, जब वास्तविक होगा प्रतिबिंब तो उल्टा रहेगा। प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी, वास्तविक और उल्टा। और जब भी जो है आपका धनात्मक आ जाए, पॉजिटिव आ जाए, तब प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी, तब प्रतिबिंब जो होगा आपका, प्रतिबिंब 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 जो है आपका हो जाएगा काल्पनिक हो जाएगा, काल्पनिक। इसको आप आभासी भी कह सकते हैं, आभासी। और जब प्रतिबिंब काल्पनिक होगा तो यह सीधा होगा। तो जब भी धनात्मक आए तो प्रतिबिंब काल्पनिक होगा, इसको आभासी भी कह सकते हैं, और सीधा होगा। अब देखिए इस दर्पण में, उत्तल दर्पण में यू जो है आपको हमेशा नेगेटिव रहेगा, ऋणात्मक रहेगा, एफ हमेशा धनात्मक रहेगा और भी हमेशा धनात्मक रहेगा। और जो वक्रता त्रिज्या है इसमें उत्तल दर्पण में आप याद रखेंगे हमेशा धनात्मक होगा, और इसका जो है अवतल दर्पण का जो वक्रता त्रिज्या है वह हमेशा ऋणात्मक रहेगा। अब देखिए इस दर्पण में भी हमेशा क्या रहेगा, धनात्मक रहेगा। तो भी हमेशा हमेशा जब धनात्मक है तो प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी? प्रतिबिंब की प्रकृति, प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी? प्रतिबिंब काल्पनिक होगा, काल्पनिक होगा और सीधा होगा, काल्पनिक सीधा। इसको याद आप रखेंगे, इन सारी बातों को आप याद रखेंगे। अब चलिए हम लोग numerical बनाना सीखते हैं। आइए हम लोग numerical बनाना सीखते हैं। देखिए इस प्रश्न को, 12 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण से 48 सेंटीमीटर पर रखी गई एक वस्तु के प्रतिबिंब की स्थिति का पता लगाएं। देखिए प्रश्न में अवतल दर्पण की फोकस दूरी कितना दिया गया है, 12 सेंटीमीटर। तो हम लोग लिखेंगे F बराबर माइनस बारह सेंटीमीटर। आपको पता है अवतल दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है, इसलिए F बराबर माइनस बारह सेंटीमीटर लिखेंगे।
प्रश्न में वस्तु दूरी कितना दिया गया है? 48 सेंटीमीटर। तो हम लोग लिखेंगे u बराबर माइनस अड़तालीस सेंटीमीटर। आपको पता है अवतल दर्पण में u ऋणात्मक होता है, वस्तु दूरी ऋणात्मक होता है, इसलिए u बराबर माइनस अड़तालीस सेंटीमीटर लिखे। आपको v निकालना है, तो v निकालने के लिए हम लोग Darpan Sutra का प्रयोग करेंगे। Darpan Sutra आपको पता है एक बटा v जोड़ एक बटा u बराबर एक बटा f, यही है Darpan Sutra. एक बटा v बराबर हम लोग लिख सकते हैं एक बटा f माइनस एक बटा u। एक बटा v बराबर एक बटा f माइनस एक बटा u। यहाँ पर एक बटा u प्लस में है, यह एक बटा u जब बराबर के इस तरफ आएगा तो माइनस में बदल जाएगा, इसलिए यहाँ पर हम लोग क्या किए हैं कि एक बटा यू को इधर लाए हैं, तो ये एक बटा भी लिखे हैं बराबर एक बटा एफ, और ये एक बटा you plus में था, जब बराबर के इधर आया तो माइनस में बदल गया, इसलिए यहाँ पर एक बटा एफ माइनस एक बटा यू लिखे हैं। अब क्या करेंगे हम लोग, इसमें एफ के जगह पर माइनस बारह रखेंगे और यू के जगह पर माइनस अड़तालीस रखेंगे और हल कर देंगे। देखिए एक बटा माइनस बारह माइनस एक बटा माइनस अड़तालीस, एक बटा माइनस बारह को हम लोग लिख सकते हैं एक बटा माइनस एक बटा बारह, एक बटा माइनस बारह को हम लोग लिख सकते हैं माइनस एक बटा बारह, और यह माइनस और यह माइनस गुणा हो जाएगा, इस माइनस को और इस माइनस को गुणा कर देंगे तो यह माइनस प्लस में बदल जाएगा और यहाँ से माइनस हट जाएगा, तो यहाँ हम लोग लिखेंगे प्लस एक बटा अड़तालीस। अब क्या करेंगे, बराबर का चिन्ह देंगे, बटा का साइन, बटा का ये जो चिन्ह खींचेंगे और बारह और अड़तालीस का लघुत्तम निकालेंगे। तो बारह और अड़तालीस का लघुत्तम कितना आएगा, अड़तालीस आएगा, अड़तालीस लिखेंगे। बारह से अड़तालीस में भाग दीजिए, कितना बार में जाएगा, बच्चों अड़तालीस, चार आया, चार से माइनस एक में गुणा करेंगे तो कितना आएगा, माइनस चार आएगा, तो यहाँ माइनस चार लिखेंगे, ये प्लस का चिन्ह देंगे और अड़तालीस से अड़तालीस में भाग देंगे, कितना बार में जाएगा, एक आएगा, एक बार में जाएगा तो एक से एक में गुणा करेंगे कितना आएगा, एक आएगा, तो यहाँ एक लिखेंगे। माइनस चार और प्लस एक कितना हो जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा, तो हम लोग हम लोग लिखेंगे माइनस तीन बटा अड़तालीस। तीन से अड़तालीस को काट देंगे कितना बार में जाएगा, सोलह बार में जाएगा, तो कितना आया ये माइनस एक बटा सोलह, यानी कि एक बटा भी बराबर क्या आ गया, माइनस एक बटा सोलह, इसलिए भी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस सोलह सेंटीमीटर। देखिए सोलह से माइनस सोलह सेंटीमीटर, भी बराबर क्या आया? माइनस सोलह सेंटीमीटर। सोलह सेंटीमीटर का मतलब हुआ कि प्रतिबिंब दर्पण से 16 सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा। प्रतिबिंब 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 दर्पण से या दर्पण के ध्रुव से 16 सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा। 16 सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा। माइनस चिन्ह बताता है कि प्रतिबिंब ध्रुव के बाईं ओर बनेगा, या कहिए कि प्रतिबिंब जिस ओर वस्तु रखा गया है उस ओर बनेगा। तो हम लोग लिखेंगे क्या, इसके आंसर में क्या लिखेंगे कि प्रतिबिंब दर्पण से 16 सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा और वस्तु की ओर बनेगा, और वस्तु की ओर बनेगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रतिबिंब दर्पण से 16 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु की ओर बनेगा। देखिए भी ऋणात्मक है, भी ऋणात्मक है तो प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगा? प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगा? भी ऋणात्मक का मतलब हुआ कि प्रतिबिंब वास्तविक होगा, वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा। और जब प्रतिबिंब वास्तविक होगा तो प्रतिबिंब उल्टा होगा। प्रतिबिंब कैसा बना? वास्तविक बना, प्रतिबिंब उल्टा बना। और देखिए प्रतिबिंब जो है आपका 16 सेंटीमीटर की दूरी पर बन रहा है, इसका मतलब है कि प्रतिबिंब फोकस से फोकस से बाद बनेगा, यानी कि फोकस के बाद बनेगा। आप देखिए कि F बराबर आर बाई टू होता है, तो आर बराबर क्या हो जाएगा? टू एफ हो जाएगा। आर बराबर हो जाएगा टू इंटू एफ कितना है? बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस सेंटीमीटर। यानी कि प्रतिबिंब F और C के बीच में बनेगा। प्रतिबिंब C और F के बीच बनेगा।
कारण कि आर जो है वक्रता त्रिज्या कितना है, 24 सेंटीमीटर आ रहा है, और प्रतिबिंब दूरी कितना है, 16 सेंटीमीटर है। इसका मतलब है कि प्रतिबिंब एफ के बाद, एफ के बाद और सी के पहले बनेगा। तो आप इसी तरीके से Darpan Sutra का प्रयोग करके आप कोई भी प्रश्न हल कर सकते हैं। यह सूत्र जो है आपका उत्तल दर्पण में भी लागू होगा और इसी तरीके से आप उत्तल दर्पण के numerical को भी बना सकते हैं। Thank you.